हेलो गाइस, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ नान की रेसिपी जो कि मैंने बनाई है बिना किसी तंदूर के। तो वीडियो पसंद आने पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, साथ ही मुझे फॉलो ज़रूर करना इंस्टाग्राम पे। तो नान बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है एक कटोरी मैदा, उसमें ऐड करना होगा चौथा चम्मच से भी कम बेकिंग सोडा और दो से तीन चम्मच खट्टा दही यानी कर्ड यानी योगर्ट के। अब हमें इन सबको अच्छे से मिक्स कर देना होगा स्पून की हेल्प से। और जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाए इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी और इसका एक आटा गूँथ लेना है। इस एक कटोरी मैदे की क्वांटिटी में करीबन दो से तीन नान आराम से बन जाते हैं। अब जैसे ही हमने आटा गूँथ लिया है, हमें इसे रखना होगा रेस्ट पे कम से कम आधे से पौन घंटे के लिए। और आधे पौन घंटे के बाद जब आटा थोड़ा अच्छे से फूलने लगे, इसमें से हम ले लेंगे एक छोटी सी लोई। अब इस पर मैंने अच्छे से मैदे को डस्ट कर लिया है। अब इसे बेलन की हेल्प से रोल आउट कर देना है। अब आपको जिस भी शेप में इसे रोल करना है आप कर सकते हैं, चाहे राउंड या ओवल हो। और ध्यान रखना है कि हमें इसकी थिकनेस बहुत ज़्यादा नहीं रखनी है। साथ ही मैंने ले लिया है एक कटोर में थोड़ा सा पानी और इसमें अच्छे से स्प्रेड कर दूँगी नान के ऊपर। अब जो साइड हमने नान के ऊपर पानी डाला है उसे ही हमें रखना होगा तवा पे। तवा ऑलरेडी गर्म होना चाहिए। पानी वाले साइड से नान अच्छे से चिपक जाएगा तवा के ऊपर। और कुछ ही सेकंड में आप देखेंगे कि नान अच्छे से फूलने लगा है। और कुछ सेकंड के बाद हमें तवे को फ्लिप कर देना है ताकि नान दूसरी तरफ से भी अच्छे से सिक जाए। अब इसके बाद तवे को हर तरफ से घुमाते रहना है ताकि ये एक जगह से जल ना जाए और सब तरीके से इवनली कुक हो जाए। अब नान अच्छे से सिक चुका है। अब इसे हम नाइफ़ की हेल्प से निकाल लेंगे तवे से। और अब गरम-गरम नान पे मैंने लगा लिया है बटर। आप चाहें तो इस पर घी भी लगा सकते हैं। और साथ ही मैं आपको दिखाऊंगी इसे फ्लिप करके कि दूसरी तरफ से कैसा लगेगा। सो, अब आप देख सकते हैं कि दूसरी तरफ से भी ये बिल्कुल वैसा ही लग रहा है जैसे तंदूर या फिर भट्टी में से निकलता है। सो, अगर आपको मेरे आज की ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे शेयर ज़रूर करना अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में भी। That's all for today. I hope you enjoyed my video and thanks for watching my recipe.